मणीपुर से आने वाले विडियो को देखकर कलेजा नहीं फटता है रू नहीं कापती है दिल नहीं देलता है मानफता नहीं शर्मसार होती है मणीपुर से आने वाले विडियो को देखकर लगता है कि इस देश में चलती फिरती और सड़ी गली लाशे हैं और असलियत ये है कि इस देश के प्रधान मंत्री ने सत्र से पहले आठ मिनट पच्छिस सेकंड का संबोधन किया और मणीपुर के लिए उनके पास मर मात्र 36 सेकंड थे मणीपुर की बात पर वो कहते हैं कि उनका दिल दुख से भरा और क्रोध है मणीपुर पर वो कहते हैं कि इससे देश 140 करोण लोगों की बेज़ती हो रही है और उसके बाद वो 36 गरोण राजस्थान पर घिनोनी गंदी राजनीती करने लगते हैं शर्मानी चाहिए मोधी जी आपको आप एक निरलज और कायर प्रधान मंत्री है उस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पास मात्र 36 सेकंड का वक्त है और आप सब भी समाज की दुखाई दे रहें तो दुर्भाग यह है इस देश का कि आप इस देश के चुने हुए प्रधान मंत्री है और अस होते हैं आपने मणीपूर पर कारवाही की होती तो 77 दिन पुराने वीडियो को देखकर इस देश की आत्मा काप ना उड़ती और आपका मन अभी सिर्फ पीड़ा और ख्रोध से भणा है सत्ता आपके हाथ में संस्था है आपके पास है पुलीस आपके पास है बिरेंज सिं असलियत यह है कि उस दरंदगी को देखकर इस देश की महिलाओं को लग रहा है हर औरत को लग रहा है कि वो नगन है वो निर्वस्तर है और उसके शरीर को मानो नोचा जा रहा है 77 दिन पुराने उस वीडियो में दो औरतों को निर्वस्तर करके नंगा करके सड़कों पर ग प्रदान मंत्री चार मई के इस वीडियो की खबर आपको आज लगी है इतनी नाकाम इतनी निकम्मी इतनी नपुनसक सरकार के प्रदान मंत्री आपको इल्व नहीं था ऐसा हुआ हो क्योंकि हमारी अपनी आशंका है कि मनिपुर में इंटरनेट बैंग है ऐसे तमाम वाक्ये हुए हैं और मीडिया के मेरे साथियों अगर प्रदान मंत्री को कट घरे में खड़े करकर दो शब्र दो सवाल पूछे होते मनिपुर पर तो आज यह आक्रोश नहीं दिखाना पड़ता आज नियाय की गुहार नहीं लगानी पड़ती आज सुप्रीम कोट को सुवो मोटो कोगनिसंस नहीं ले परती मनिपुर की लेकिन प्रदान मंत्री आपकी चुपी से ज़ादा शर्म सार करने वाले तो आपके वो दो शब्द हैं जो आपने मनिपुर पर बोले आपका दिल पीडा से भरा है आपको क्रोध है ना आपकी पीडा दिखती है ना आपका क्रोध दिखता है क्योंकि दिखती वो दो नंगी औरते हैं जिनके शरीर को नोचा जा रहा था और आप विदेशों की यात्रा करते रहे आख पर पटटी बाढद कर सिर्फ लच्छेदार बात करते रहे माफी मांग ये मरिपूर pafaa कि हर स noun से जिस को आज लगता है कि जिसकोल लगता है उसकी अत्मा ही नहीं इसके शरीर को भी नोचा जा रहा है शर्मानी चाहिए आपको दुर्भाग है कि 140 करोड देशवासियों के प्रधान मंत्री है ना